तो दोस्तों ये देखिए हमारा ट्री वाइपर यहाँ तैयार है। इंडियन ट्री वाइपर इसे क्या कहते हैं, बैम्बू पिट वाइपर भी इसका एक नाम है। देखिए कितना शानदार सांप है ये, इसकी ताकत देखिए आप। आर्बोरियल स्नेक है ये, इसीलिए इसको टंगने में या झूलने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। ये ताकत आप देखिए, शानदार पोज ये दे दे रहा है। दोस्तों इसका एक वैज्ञानिक नाम है ट्रेमेरोसरस ग्रामीनियस। लोकल भाषा में इसको कोलियारी नाग भी कह कहते हैं। और इंडियन ट्री वाइपर इसका अंग्रेज़ी नाम है। बैम्बू पिट वाइपर भी इसे कहा जाता है। पेड़ पेड़ में रहने वाला ये सांप है। आपने हमारे चैनल पे पह, पहले भी ये सांप देखा है। ये एक अच्छे साइज़ का स्नेक है और कुछ दिनों पहले ही आपने इसका रेस्क्यू करने का वीडियो देखा था, ब्लैक एंड वाइट। इसको हमने किरंदुल से निकाला है। ये चमक आप देखिए इसके बेली पोर्शन की, कितना खूबसूरत होता है ये सांप। साथ ही साथ जानलेवा भी है। खूबसूरती का लिबास ओढ़े हुए एक जानलेवा सांप। जी हाँ दोस्तों, इसका जो जहर है वो एक कॉकटेल है न्यूरोटॉक्सिक, हीमोटॉक्सिक और साइटोटॉक्सिक का। और जब ये आपको बाइट करता है तो न्यूरोटॉक्सिक इफ़ेक्ट, साइटोटॉक्सिक इफ़ेक्ट, यानी कि आपका मांस गलना, न्यूरोटॉक्सिक में आपके जो नर्वस सिस्टम टिश्यूज़ का जो है डैमेज होना शुरू शुरू होता है। और हीमोटॉक्सिक में जो है ब्लड थिनिंग जो है कंपाउंड होते हैं, जिससे कि ब्लड जो है वो पतला होना शुरू हो जाता है। तो दोस्तों ये जो सांप है आ, आते हैं इसके खाने पे कि ये क्या-क्या खाना पसंद करता है। तो ये क्योंकि ये पेड़ों पे रह रहता है तो बर्ड्स इसे ख़ास पसंद है। गिरगिट या फिर आप गार्डन लिजर्ड कह कह सकते हैं, वो ख़ास इसको खा खाने में पसंद है। उनका ये बहुत आसानी से शिकार करते हैं। और बड़े साइज़ के ये सांप हालांकि कम ही देखने को मिलते हैं, छोटे तो कई बार आपने दे, देखा होगा। ये बड़े साइज़ का है, ये कॉइल होके बैठा है इसलिए इसके साइज़ का आपको अंदाज़ा नहीं लग पा रहा होगा। अभी हम इसको एक पेड़ पे रिलीज़ करेंगे तो आप देख पाएंगे कि ये कितना शानदार सांप है। पेड़ों पे इसकी खूबसूरती और बढ़ जाती है और एजिलिटी भी इसकी जो है बढ़ जाती है पेड़ों पे। ये मेरे ही हाथ के तरफ आ, आ रहा है, ख़तरा यहाँ पे ज़्यादा हो जाता है।
खाने की बात हमने की थी और आप आपको मैंने ये बताया था कि पेड़ों पे इसकी एजिलिटी बहुत बढ़ जाती है। आप देख सकते हैं कितने शानदार तरीके से यहाँ पे बैठा हुआ है और इसको इंडियन पिट वाइपर इसलिए कहते हैं, Green Pit Viper. अगर आप ध्यान देंगे तो इसके आँखों के नीचे दो गड्ढे हैं, दो छेद छेद हैं, जिसके कारण इसको पिट वाइपर कहा कहा जाता है। पिट से यहाँ मतलब है छेद। ये एक्चुअली हीट सेंसिंग पिट होते हैं गर्मी को फील करने के लिए। और ये जो ये जो सांप है गर्मी से रिएक्ट मीन्स जब इनको हीट फील होता है तब ये रिएक्ट करते हैं अपने शिकारों को पकड़ने के लिए। तो जानकारी तो आपको हमने पह, पहले भी इसकी कई बार दी है। आप बस इसकी खूबसूरती को देखिए यहाँ पे यहाँ पे कितना खूबसूरती से ये पड़ा है। और इसकी ये खासियत है, ये कई कई घंटों जो है एक ही जगह पे इसी प्रकार से पड़ा रह सकता है बिना किसी को दिखे। तो आप देखिए कि ये इसको पकड़ के एक्चुअली बैठा हुआ है। आप देखेंगे ये हमारा हुक है, ये कोई पेड़ का पेड़ की कोई डंगाल नहीं नहीं है, ये एक्चुअली हमारा हुक है जिसको ये टेल से देखिए किस प्रकार से इसने फंसा रखा है और यहाँ पे आराम से बैठा हुआ है। कुछ इसी प्रकार से ये पेड़ों के डंगाल को जो है फंसा के बैठे रहते हैं। इनके बाइट से दोस्तों हालांकि डेथ रेट तो कम है, लेकिन एम्प्यूटेशन रेट, जिस हिस्से पे ये काट ले उसको काटना पड़ सकता है, ये नौबत ज़रूर आ सकती है। तो इसको आप विषहीन ना समझें, ख़तरनाक होते हैं ये सांप, हालांकि उतने ज़्यादा गुस्सैल नहीं होते हैं लेकिन डे, डेंजरस होते हैं। तो उम्मीद है कि आप पहचान गए होंगे इस सांप सांप को बहुत अच्छे से। खूबसूरत ये सांप होते हैं। अब हम इसको यहाँ पे छोड़ छोड़ते हैं, चलते हैं, आज के लिए समाप्त करते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है ये वीडियो जो है आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। आप प्रकृति के हवाले उसको कर, करते हैं और ऐसे ही जानकारी भरी वीडियोस देखने के लिए आप सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों, लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आप और सांपों के बारे में, इन सांपों के बारे में और क्या जानना चाहते हैं, तो वो हम आपको ज़रूर बताएंगे। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।
और दोस्तों अंत में हमने इसको रिलीज़ कर दिया है। आप यहाँ देखिए कितने शानदार तरीके से ये सांप पेड़ों पे चढ़ चढ़ रहा है। ये आर्बोरियल स्नेक होते हैं फ्रेंड्स। आर्बोरियल का मतलब पेड़ों पे रह रहने वाले सांप। और इसका चलने का ईज़ देख के, चलने की आसानी देख के आपको इसका एहसास हो, हो रहा होगा। तो अब मैं यहाँ पे वीडियो को समाप्त करता हूँ फ्रेंड्स। जय हिंद, जय भारत।